नमस्कार चतीजगर के नमबर वन बुलिटिन में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अन्शिका पाठक चतीजगर में बीजेपी लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुड़ गई है एक तरफ जहां अरुन साव ने कहा कि बीजेपी उमिद्वारों को लिस्ट फरवरी में ही लाना है तो दूसरी तरफ बस्तर की सीटों को लेकर भी मन्थन की गई है अर्च क्या हुआ इस बैठक में किन बातों पर फोकस रहा आपको एक रिपोर्ट दिखाते दिप्टिसिया मरुन साव ने लोगसभा चुनाव को लेकर कहा कि फरवरी में बीजेपी की उमिद्वारों के लिस्ट आ जाएगी साथी उन्होंने प्रदेश की 11 लोगसभा सीट जीतने का दावा किया के चल रही है कलेस्टर बन गया है लोगसभा के प्रभारी सहप्रभारियों के नुक्ति हो गई है और उसके लिए बैठके प्रारंब हो गई है तो निश्ची दिरुप से भारती जंता पार्टी च्शतिरगड के 11 के 11 लोगसभा सीट जीतने के तैयारी में पूरी ताकर से जूटी है देखे हमेशा भारती जनता पार्टी नए लोगों को हमेशा से मौका देती रही है पर पार्टी जिजने योग गया और सक्छम प्रत्यासियों को चुनाओ के मैजान में उतारेगी वही बीजेपी का फोकस आदिवासी सीटों पर भी है बस्तर की लोगसभा सीटों को लेकर बीजेपी की बड़ी बैठक हुई जिसमें शेत्रिय संगठन महामंत्री अजय जामबार, संगठन महामंत्री पवंसाई, रास्त्रिय उपाध्यक शुलता उसेंडी, अजय चंद्रा विधान सभा चुनाओ के बाद अब लोगसभा चुनाओ की बारी है, विधान सभा चुनाओ में जीत के बाद बीजेपी अब कोई कोर का सब नहीं चोड़ना चाहती, और बस्तर सहीत लोगसभा की 11 सीटों पर फोकस कर रही है, विरो रिपोर्ट, न्यूजेटीन, मध्यप मध्यप्रदेश राजिस्थान के बीच चल रहे एक लंबे विवाद, नदी के विवाद का मसला अब सुलज गया है, मोहन यादव इस बीच MOU साइन करते हुए, आपको तस्वीर दिखा रही है, जहां भजनलाल शर्मा और मोहन यादव की बात हो गई है, आज भजनलाल श राजधानी में आचुके हैं मोहन यादव, प्रेस कॉंफरेंस में क्या कह रहा है, आपको सिधे सुनाते हैं? त्वाम दूसरे विकास की बहुत सारे संस्थानों को एक मदद मिलेगी और बड़े प्यमाने को हमारी जो लगदा प्रयोजना है, उसको भी इसकी मदद मिलेगी, क्योंकि हमेथा उसका अभाव में हमको यहां से बहुत लंबे दिल तक सारी ताकत लेगा करके जिए वो प् हमारे हमने चंबल की बेट्टों में बड़े जिमाए इसका लाँ दिलेगा, और ये इतना सुफ़द मुका है कि एक तरह से मानी मोदी जी की जो खिल्पना रेती ही कि पुरी काम करना तो तित और परिद कर्पिस होना चाहिए, मानी मोदी से कार्चा होई थी उनने कारता कि कि पुलन जितने जल्दी हो सके और ये राजिस्तान के मुक्त मत्री जी ने आघर किया कि आप आए तो आज ही हम जईपुर में भी अपने कुछ अपस में दोनों राज्यों के कुछ बड़े थे और मुझे इसका सुफ़द संदेश ये मिलना आ कि हमारे दोनों के पीश में कुछ दिन पुर्दों पे असहमती थी, मानी मंत्री जी ने असहमती लाने के लिए बहुत हमी का रहा की, और अब हम दोनों राज्यों का मुला करते हुए, उपकुल में लाकर करके देश उपना एक बड़ा में दोने जा रहे हैं, जिससे बहुत बड़ी संभा होना अपने अपनी सरकार के और से, अपने अथिकार के और से, आम देंता के और से, आप ताफाली मंता हो रुवित करता हो कि ये परियोदना अपने निवधार समय के अंदर ही फूली होगी और इसका लाव हम से लाएं मैं एक मिनस्टर राजस्तान आत अपना विचार हमारे साथ साथ आ करे समय करूंगी माणी दिल्सक्ति मंत्री सव्मने बेजन्दी सेखावस साहब हमारे मंतर तिसके मुखतर जी महुनियादर जी सभी कारिगंड सबसे पहित में आप सभी को बहुत बहुत बदाई देना चाहता हूं कि आज बहुत ही बड़ा सुकत देना है क्योंकि यह बहुत ही क्लम में तियोजना थी लेकिन हमारी यह सभी प्रदान मंतरी नरिंद्र मुझी जी के नेत्रता हाज इसको पून रूप से सहमती और आगे काम के लिए आज यह समझोता हुआ है मैं मानि प्रदान मंतरी जी को भी बदाई देना चाहता हूं जल सकती मंतरी जी को भी बदाई देना चाहता हूं और मारे मत्रदेश के मुख्वंत्री महुंजी का भी मैं बहुत बहुत अदाई देना चाहता हूं कि छोटे मोटे इसुन थे उन सब को सुल जाते हुए क्योंकि लंबे ते उजना इतनी थी कि पीच में कांगरेश सरकार ने इसको जाने की पूरी कुशिश की तो कभी मत्रदेश की कांगरेश सरकार तो कभी रायस्तान की कांगरेश सरकार क्यूंकि एसुच्छी प्रधान मंत्री जी की धंच इचना इक्षश कती है, उन की मजबूर्ति के कारण, हमको यह काम्यावी मिली है और मानिय कजिन निर्जी ने इसको मूर्त रूप देते हुए इसको आगे बढ़ाया है मैं राजिस्थान योर से, क्योंकि राजिस्थान का बहुत बड़ा चित्र है 13 हमारे जिले हैं, 280,000 हेक्टर सुनसित पूर्मी के लिए भी इसमें है यह बहुत बड़ा परदान सावित पुर्विराइस्थान के इंतेरे जलों के लिए होगी इसमें यही नहीं क्योंकि जो बंच शेत्र है, हमारा नेशनल पार्क है कि समी के लिए उसका फैदा होने वाला है हमारा अध्यकु शेत्र हो, चैवारा किशी शेत्र हो उनके लिए बहुत बड़ा पैदा इससे हो और मैं क्योंकि माने ब्रदान मंत्री जी के लिए तुरुत में जो काम होता है उत्मून रूप से जो करते हैं वो आगे चल्दी पूरा होता है मैं माने गजिनरी जी से भी यही बिरन करना चाहता हूँ कि इस काम के शुरुवात भी चल्दी हो और आगे तुर्ट गती से काम भी हो जिससे कि राजिस्तान के रुमत्र प्रदेश की जनता को खाइदा इसका बिल सके कापी दिन से जनता की आज थी कि हमें पीने को पानी भी मिलेगा किसी को भी मिलेगा करना व आज होने जा रा है मैं आप सभी को बहुत-बहुत बदाई उन्हें यसु शिमाने-प्रदान मंतिरी जी पाने अमारे चजलसक्ती मंत्री की ज virशी को और आप सभी का जिस मंसीए कि अध्र बाब से आप सभी अध्कारी लगें आपका भी और मानिय है हमारे मत्रदेश के मुख्यमंत्री महुंद जी का जो उने जब हम ने का तो उन्हों हमेसा इसमें सेहुग की बात की उनका भी में धन्नबात करता हूं पहुत बद्धा कुछ शुक्रियम हो दे अब सर हम आपसे रिक्वेस्ट पहते हैं मद्यम्न देश के माननी मुख्यमंत्री श्री मोहन ज्यादर जी राजस्तान के संबानी मुख्यमंत्री श्री भदिनलाई शर्मा जी भारत सरकार के जलसंसादन विभार के सचीव आरणिया दिवाश्य जी परिज सरकार में में मेरे साथ ही आप्ली स्वांत श्री राम बेदरे जी मृट्रवदेश और राजस्तान दोनों ही सरकारों के संबहनी अधिकारी गड़ वहा है सम्मानित अधिकारी रड़ पत्रकार वित्रपूर आज निश्यति राजस्तान और मद्रदेश दोनों राज्यों के ऐसे लगवग 26 जिन है जो जैसा माने मुख्यमंत्री मद्रदेश राजस्तान दोनों आपके मुत्वर में कहा कि जो पानी की कमी वाले एक शित्र हैं उनके लाकों लोगों के लिए एक स्वर्णिम सुड्यो दर्कते हैं और भारत की सरकार जो मने नरे नुद्र जी के नेत्रत्त में ऐसे सारे विश्विव चो वर्शों से लंबी तेंके समाधान के लिए तुरित गति से काम कर रही है भारत की सरकार के लिए भी आज एक अत्यंत सब्सक्राइब करें जैसा अभी चर्चा हुई स्वलियतल जी के जवाने में सर्प्लस बेसिन से डेफिसित बेसिन पर पानी ट्रांसफर किया जा सके और जलसंसादनों का हम संपूर्णता के साथ को प्योग कर सके इस द्रश्टिकोर्ण से जो विचार बना था उस विजार को आगे बढ़ाते हुए पारवती काली सिंद परियोजना और राजस्तान का इस्टन राजस्तान कैनल प्रिजर के दोनों को इंटीग्रेट करके एक नई नदी जोडने के परियोजना की कल्पना की इस परिकल्पना की पी अफार बनाई और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ National Water Development Authority को और साथ ही साथ में Interlinkage of Rivers की Task Force को भी और उसकी जो SIILR हमारी Supreme Court के मार्ण दर्शन में निर्देश से जो कमिटी बनी है उनको भी क्यों लोगों ने इस परियोजना को नए के वल इसको National Perspective Plan में इंक्लूड किया Priority Link के रूप में इंक्लूड किया और बहुत कम समय में दोनों राचियों के बीच में तक्नीकी का अथार पर सहमती बना करके आज के इस हुकाम कर लाकर के खड़ा किया है कि जब हम गर्ब के साथ में बात कह सकते हैं कि इसकी डीपियार बन जाने के बाद जब हम काम प्राड़ा भी करेंगे तो निश्यती जैसा बताया गया कि पांच लाक चालिस हजार साथ हजार से ज़्यादा हैक्टेर हुमी मतलब लगब चौदा लाक एकर जमीन जो है वो किसानों की नई सिचाई के अधीन आएगी और लाखों लोगों को पेजल की सुविता जो है वो आने वाले 30-40 सालों तक के लिए स्थाई रोप से मिलने वागी इतना ही नहीं परियोजना के कारण से जो बांध भरेंगे और इन परियोजना के कारण से अभी जो वर्तमान के जो बांध और बड़े तालाव है जिनको इस परियोजना के माध्यम से कोशिक किया जाएगा उसमें पानी का संचय किया जाएगा उसके अखारण सो पूरे आसपास के ख्षेतर का जो अनुर्ण वाटर टेबल जो निरंदर घटता जा रहा है उस टेबल को भी वापस उपर उठाने में हमको सफलता प्राप्त होगी अज दोनों माननी मुख्य मंत्रियों नहीं के साथ बैठ करके उपस्तिकी में मानी प्रधान मंत्री जी की अपिक्ष्या के अनुरूप आज दोनों राज्यों के माननी अर्भिकारी गन सचेव गन इस समझोता पत्र पर अस्टाक्षर करेंगे और आज का ये दिन इन 26 दिनों के आने वाले भविश्य को जो है वो रिखांकित करने वाला भविश्य को बनाने वाला दिन होगा मानि प्रदान मंती जी का निरंतर या आगरे राय है कि हमें अपने जलसन साधनों का सर्वोत्तम सर्वातिक उप्योग उप्योग किस तरह से हो सके इस घ्रष्टिकों से काम करने के आवश्यक्ता है पुरु में भी मध्यपुदेश को तो दोरी बदाए देता हूँ कि देश में दो इंटर लिंके परियोजना है अब तक देश की सरकार ने बनाने की दिशा में आगी कदम बढ़ा हैं दोनों में ही मध्यपुदेश एक स्टेकोलडर है अब मुझे लगता है कि मध्यपुदेश की पानी के प्रती जो जिस तरह की सम्वेदन शीरता है और जिस तरह की नुची लेकर के काम करते तो दोनों राज्यों के बीच MOU साइन हो चुका है और अच्छी खासी सहमती नदी को लेकर हो चुकी है इधर कॉंग्रिस भी लोगसभा चुनाव की तयारियों में जुटी हुई है और इसी कड़ी में आज कॉंग्रिस की राष्ट्य महिला अध्यक्ष अलका लामबा राइपूर पहुची अलका लामबा राइपूर के राजीव भवन में प्रेस कॉन्फरेंस की जिसमें उन्ह ने लोगसभा चुनाव को लेकर बातचीत की रिपोर्ट के जरीया आपको दिखाते हैं किन मुद्दों पर चर्चा हुई महिला कॉंग्रिस की रास्टे अध्यक्ष बनने के बाद अलका लामबा पहली बार दो दिन के दौरे पर 36 गड़ पहुची हैं महिला कॉंग्रिस की कारेकरताओं को लोगसभा चुनाव के लिए रिचार्च किया उन्होंने लोगसभा चुनाव को लेकर इंडी गठबंदन को लेकर बात की साथ ही दावा किया कि कई जगहों पर गठबंदन की सीटों को लेकर बातचित पाइनल हो चुकी है लगातार हमारी बैठ के जो हमारे 28 इंडिया अलाइंस के डल है लगातार हमारी बैठ के चल रही है कौन कितनी सीटों पर कहां लड़ेगा बहुत से राज्यों में ये बाच्चित पूरी भी हो चुकी है एक तरफ बिहार में नितिश कुमार के बीजेपी के साथ आ जाने के बाद खंड खंड गठ बंदन की बात कही जा रही है दूसरे तरफ राइपूर पहुंची अलका लामबा सीटों की बाच्चित को लेकर दावा कर रही है अब नितिश कुमार के इंडी गठ बंदन से विदाई लेने और एंडी गठ बंदन से बंधन करने के बाद 36 गड में कॉंग्रिस को क्या फर्क पड़ेगा ये तो चुनाओ के वक्त ही पता चलेगा ब्यूरे रिपोर्ट निउस 18